आज मैं आपके लेका हैं कच्छे आम की खट्टी मीटी मसालेदार लॉंजी की रेसिपी स्वाद ऐसा की एक बार बना लो महिने बार तक खालो इतनी टेस्टी होती है और ये गर्मियों की स्पेशल रेसिपी है तो चलिए दोस्तों देरी की स्वाद की करते हैं अपना वीडि कला की जिए बार कार स्क Consider Kekal बता हुद करें इस पर सारे कचे आहिए अब इनकी कटिंग करेंगे तो पर इसी तरहीं से एक पर छोड़द कर लेकायों इसके अंदर बीज होता है वो निकाल देंगे हम यह इस तरीके से और लंबे-लंबी इसकी फांक कर लेंगे आप शेप को इसी भी कर सकते हैं आपकी मर्जी है तो यहां पे इस तरीके से की कि पीस कर रहे हूं कुछ इस तरीके से तो चलिए दोस्तों सारे आमके अच्छे से ऐ हाइव लीकोछ लगाए आप वहां गए जैता है इसको अछिताई यहांगा है टीजक्चा एन यहांगा होगा क्या सब्सक्रिआ हम पर फैर को लिए लेकल आप आचल जाए गर वोउदाव को अध्याय आप बर जाहता है तो यहांगा tiro यह तो अब अब अप्लेम को आफ खर देते हैं और फटा फट से एक स्टेनर में निकाल लेते हैं अब एक बाउल ले लिया इसके उपर स्टेनर रखेंगे और इसको नहीं अच्छे से आम च्छान लेंगे तो पानी नीचे चला जागा पाल में और यह आम उपर रह जाए ले लेंगे मुक्सी जाद यहां दो चमच टालेंगे साबुत धनाया और यहां पे डैल ची मच कहारा है यहां चर i a mere के तेस्ट आता है तो dirhels यहां तो चलिए अब हम इसकी लॉंजी बनाएंगे उसके लिए चलते हैं तो चलिए तो चलिए दोस्तों पहले हम तेल को गरम कर लेते हैं पहला गरम कर दें अब यहांपर क्या करेंगे एक चलिए डाल देंगे आधी चैस्टी डाल देंगे और दो पिंच कर के इहां पर हम कलोंजी डाल देंगे और दो मैंने सावुत लाल मिर्ची तोड़के डाल दी इसको भूल लेंगे और फ्लेम को आफ कर देंगे कि हाई फ्लेम हो रही है हमारी तो इसी में आफ कर दिया वह ने पाउडर गुनाया तरहां सावुत धनिया का और उसका तो उसको अच्छे से बूल लिया डाल गे अब आधी और नमक पाकी अब अपने पाऊटे में लॉण्री से पनुकलावलेक्षास को अच्छे से उतूते हैं ओधाल से बस्क्तू होथ इसको अच्छे से भी अच्छे हिसाब से एड़ कर सकते हैं कम या ज्यादा जैसे भी आप इसकी टिंगों पूरा एक ग्लास भर के पानी डाल दोगी तो इसको अच्छे से मिलाएंगे अब यहां पर हम मीठे के लिए आप चाहो तो आप इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं बट यहां पर मैं डालोंगी चीनी तो यहां पर मैं करीब है चाहर बड़ी चमझ मैंने चीन ले लिया है और डाल देंगे डालने बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे 350 अच्छे-चीन對吧 ben अच्छे से पखाने रख देंगे दो तेन मीड़ हुचुक और बहुत ही अच्छे से तो यहां पर मैंने एक चौता ही चमज़ काला नमक डाल दिया काला नमक से अलगी स्वाद आ जाता है अच्छा से मिलेंगा बीच बीच में इसको चलाते जाएंगे तो चले दोस्तों एक मिनट के और पका लेते हैं तो यह लिए जिए फ्रेंट एक मिनट हो चुकिए है और प पानी भी बहुत ज़्यादा आ रहा है तो आपको कैसे लगी ज़रूर बताना तो लीजे फ्रेंट आम की लौजी हमारा बनके तयार हो चुक है तो फ्लेम को आफ कर देते हैं और फटा फट से एक बाल में इसको सर्व कर लेते हैं फ्रेंट यहां पर हमने एक बाल में गर्म अगर हम सर्व कर रहे हैं कुछ इस तरीके से बहुत ही लजीज लग यह मुपे पानी आ रहा है तो यह लीजिए फ्रेंट्स खटी मीठी मसाले दार हमारी लौजी बनके तयार हो चुक है एक बार बनाएं और महीने बार स्टोर करके खाएं स्वाद ऐसा कि बहुत ही गजब